बढ़ते हैं और फिर रुख करते हैं Midcap के एक्शन का, जहां तीन बड़े स्टॉक्स बताएं, इसके अलावा भी कई सारे स्टॉक्स हैं Midcap में जो एक्शन में है। वामाक्षी हमारे साथ हर रोज की तरह Midcap का एक्शन पूरा लेकर। वामाक्षी गुड आफ्टरनून, बताएं कहां पर तेजी है और कौन से स्टॉक्स परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं।
जी बिल्कुल मानसी, शुरुआत करेंगे हम कुछ टॉप गेनर्स से। तो यूनियन बैंक अगर आप देखें तो ये लिस्ट को टॉप करता हुआ नजर आ रहा है। लगातार चार दिन से हम देख रहे हैं कि ये स्टॉक में हमें अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। इनफैक्ट जैन twenty seven two thousand twenty two से लेकर के अब तक का ये सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है यूनियन बैंक के लिए। आईडीबीआई भी फोकस में है, यहाँ पर भी अगस्त दस दो हज़ार बाईस से लेकर के अक्टूबर दस दो हज़ार बाईस से लेकर के अब तक का सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है कंपनी के लिए। और ये स्टॉक में भी हम देख रहे हैं कि लगातार चार दिन से अच्छी तेजी नजर आ रही है। ट्राइडेंट पर भी फोकस करिएगा, लगातार तीन दिन से स्टॉक हरे निशान में नजर आ रहा है और तीन सेशंस में लगभग दस प्रतिशत चढ़ा है ये स्टॉक। TVS Motors भी दो दिन की गिरावट के बाद स्टॉक में हम आज अच्छी तेजी देख रहे हैं। स्टॉक करीब चार प्रतिशत चढ़ा है और इसके सराउंडिंग एक न्यूज़ फ्लो भी है जो हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कुछ टॉप लूजर्स की, तो Dr Lal Path Labs ये लिस्ट को टॉप करता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी अपने दूसरे तिमाही के नतीजों को रिएक्ट कर रहा है, ग्रोथ स्लो हो, होते हुए नजर आई है और इबिटा मार्जिन्स भी कॉन्ट्रैक्ट हो गए हैं। और अप्रैल तेरह दो हज़ार बाईस से लेकर के अब तक का सबसे बड़ा सिंगल डे फॉल है Dr Lal Path Labs के लिए। MRF भी अपने दूसरे तिमाही के नतीजों को रिएक्ट करता हुआ आज के सत्र में लाल निशान में कारोबार कर रहा है और तीन दिन की तेज़ी के बाद हमने देखा है कि स्टॉक में गिरावट नज़र आई है। मेट्रोपोलिस पर भी फोकस करेगा, लगातार दो दिन शेयर में हम गिरावट देख रहे हैं और जून तेरह दो हज़ार बाईस से लेकर के अब तक का ये सबसे बड़ा सिंगल डे फॉल है मेट्रोपोलिस के लिए। ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स इंडिया लगातार दो दिन से हम देख रहे हैं कि शेयर लाल निशान में कारोबार कर रहा है और आज शेयर में हमने देखा करीब तीन प्रतिशत की गिरावट है। इसके अलावा हम कुछ स्पेसिफिक थीम्स की बात करेंगे तो पीएसयू बैंक्स कंटिन्यू अपनी कर रहे हैं gains. Punjab National Bank, Union Bank of India, Bank of India, Punjab and Sind Bank के अगर हम देखेंगे तो करीब चार से नौ प्रतिशत के तेज़ी नज़र आ रही है इन सारे बैंक्स में। इसके अलावा लॉजिस्टिक्स कंपनी भी आज फोकस में है। ईगस लॉजिस्टिक्स ने अपने रिपोर्ट अपने दूसरे तिमाही के नतीजे रिपोर्ट किए, उसी के चलते ये स्टॉक में आज अच्छी तेज़ी नजर आ रही है। इसके अलावा Container Corp, SCI, Blue Dart जैसे शेयर में भी करीब दो से तीन प्रतिशत की तेज़ी नजर आ रही है।
बिल्कुल वामाक्षी, ये सारे तो Midcap के एक्शन वाले स्टॉक्स हैं, लेकिन साथ ही वामाक्षी ये भी बताएं खबरें कौन सी हैं जो कि इस वक्त Midcap में एक्शन में हैं।
जी बिल्कुल, शुरुआत करेंगे हम Sun Pharma advance research company से। तो सन फार्मा और कंपनी ने एक लाइसेंस अग्रीमेंट एंटर किया है। वो फेनो बार्बिटाल इंजेक्शन जो है वो यूएस में उसका कमर्शियलाइजेशन के उस वो लाइसेंस अग्रीमेंट उन्होंने साइन किया है। ये प्रोडक्ट का हालांकि यूएस एफडीए अप्रूवल अभी भी अवेटेड है और ये अग्रीमेंट के चलते सन फार्मा स्पार्क को एक अपफ्रंट पेमेंट देंगे यूएस टेन मिलियन डॉलर्स का और इसी के चलते ये Sun Spark Capital focus Spark Sun Pharma advance and research company focus में है, मगर हम देख रहे हैं कि स्टॉक में हल्की सी गिरावट दिख रही है। इसके अलावा भारत फोर्ज पर भी फोकस करिएगा। कंपनी की एक यूनिट है कल्याणी स्ट्रैटेजिक सिस्टम्स, उनको एक अच्छा ऑर्डर विन मिल रहा है। 1260 करोड़ का ऑर्डर मिला है आर्टिलरी गन्स के सप्लाई के लिए और इसी के चलते देख रहे हैं कि अच्छी तेजी नजर आ रही है भारत फोर्ज में, एक प्रतिशत से अधिक चढ़ा है ये स्टॉक। और आखिर में बात करेंगे टीवीएस मोटर्स की। अमेजॉन इंडिया और टीवीएस मोटर्स ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एमओयू साइन किया है। वो ईवी डिप्लॉयमेंट बढ़ाना चाहते हैं और अमेजॉन की कमिटमेंट है नेट जीरो कार्बन अचीव करने की, तो इसको मीट भी करना चाहते हैं। तो एक टू व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स की जो फ्लीट टीवीएस मोटर्स की तरफ से अमेजॉन लेंगी और उनकी लास्ट माइल डिलीवरीज कंप्लीट करने के लिए। तो इसी के चलते हम देख रहे हैं कि टीवीएस मोटर्स में भी काफ़ी शानदार तेज़ी नजर आ रही है, करीब चार प्रतिशत तक चढ़ा है ये स्टॉक।
बिल्कुल वामाक्षी, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरें stock specific action mid cap के मूवर्स हमारे साथ शेयर करने के लिए। भारत फोर्ज, एक तो आज सुबह हमने एक रिपोर्ट भी देखी जहां पर target in fact coverage initiate की गई थी और इसके अलावा आर्टिलरी गन की सप्लाई के ऑर्डर्स कंपनी को मिलते हुए दिखे हैं। करीब 1260 करोड़ के ऑर्डर्स मिले हैं। भारत फोर्ज का स्टॉक आज सुबह से ही एक्शन में है, करीब दो परसेंट तक की तेजी इस वक्त भी नजर आ रही है। न्यूज फ्लो तो है, टेक्निकली चार्ट से एक बार चेक कीजिए रुचित।
ब्रॉडर ट्रेंड स्टॉक का पॉजिटिव है, लेकिन स्टॉक में एक अच्छा रनअप रिसेंटली हमने ऑलरेडी स्टॉक में देखा है जब ये ब्रेकआउट 800 के आसपास आया था, तो 800 से 890, 900 के करीब स्टॉक आ चुका है। तो मैं कहूँगा कि अगर एग्जिस्टिंग पोजीशंस है तो स्टॉक को होल्ड करें, लेकिन अगर आप फ्रेश बाइंग के लिए देख रहे हैं तो आ, कोई भी इन बिटवीन डिक्लाइंस कभी नियर फ्यूचर में आता है तो बाय ऑन डिप्स की रणनीति ये स्टॉक में रख सकते हैं।
गिरावट में खरीदारी के आउटलुक बनाते बनते हुए दिख सकते हैं। भारत फोर्ज पर आठ सौ छियासी के लेवल्स पर इस वक्त टुवर्ड्स डे है ये स्टॉक मजबूती के साथ ही ट्रेड कर रहा है। आज के लिए Midcap के टॉप पिक्स कौन से होंगे ये बताइए।
एक स्टॉक रहेगा जहां पे हम वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वो है कैनफिन होम फाइनेंस। लगभग लास्ट 15-20 दिनों से ये स्टॉक के काफी नैरो रेंज में रहा है और पूरा रेंज बाउंड एक्टिविटी के से ब्रेकआउट ये स्टॉक ने आज के सेशन में लिए है। अब आज ट्रेडिंग वॉल्यूम्स भी देखें तो रिलेटिवली वॉल्यूम्स भी अच्छे हैं ये ब्रेकआउट पे, तो जो पिछला पूरा करेक्टिव फेज था उसको कहीं ना कहीं ये स्टॉक रिट्रेसमेंट कर रहा है और 50% रिट्रेसमेंट तक एक्सटेंड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो करंट लेवल्स पे 536, 537 की रेंज में कैनफिन होम फाइनेंस में खरीदारी करने की सलाह रहेगी। 522 के स्टॉप लॉस से 564 तक का टारगेट अगले एक वीक में ये स्टॉक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है, कैनफिन होम्स इस स्टॉक को अगर देखेंगे अच्छी मजबूती के बीच लगातार कई सेशंस ऐसे होते हैं जब सरप्राइज करता है। कैनफिन होम्स 536 के इस करंट लेवल पर भी बाइंग की राय इस वक्त रुचित की तरफ से आती हुई दिख रही है। शुक्रिया रुचित हमारे साथ जुड़ने के लिए, सवालों के जवाब देने के लिए, Midcap पर अपना आउटलुक और अपने स्टॉक स्पेसिफिक रिकमेंडेशंस।